नमस्ते बच्चों, कक्षा छह विषय गणित और प्रश्नावली बारह पॉइंट दो चल रही है। अनुपात समानुपात, इसके जो छह तक के क्वेश्चन है वो अपने पहली वीडियो में कर चुके हैं। आगे के क्वेश्चन अपने देखते हैं। तो देखो अपने को क्या दे रखा है सातवां क्वेश्चन। किस चार दर्जन केलों का मूल्य दे रखा है एक सौ अस्सी रुपये। क्या दे रखा है? चार दर्जन केलों का मूल्य आपको दे रखा है एक सौ अस्सी रुपये। और आपसे पूछा क्या है? नब्बे रुपए में। मतलब रुपए वाले से गुना करना है तो इस रुपए वाले से क्या करेंगे? भाग देंगे। लेकिन ये क्या है? चार दर्जन। एक दर्जन में बारह होते हैं तो चार दर्जनों में कितने आ जाएँगे? अड़तालीस केले हैं। कि एक सौ अस्सी रुपए में कितने केले खरीदते हैं अपने? एक सौ अड़तालीस हाँ एक सौ अड़तालीस, नहीं सीधे अड़तालीस है, बारह चौके अड़तालीस। तो एक रुपए में कितने खरीदेंगे? अड़तालीस बटा में एक सौ अस्सी। फिर अपने को चाहिए नब्बे रुपए में, तो नब्बे रुपए का निकालना है तो अड़तालीस बटा में एक सौ अस्सी गुना में नब्बे, ज़ीरो से ज़ीरो कट गई, नौ दूनी अठारह, फिर इसको करेंगे दो चौके आठ, चौबीस जो केले हैं वो अपने खरीदेंगे नब्बे रुपए में। इसके बाद देखो आठवां क्वेश्चन कि बहत्तर पुस्तकों का भार दे रखा है नौ किलोग्राम। बहत्तर पुस्तकों का भार कितना है? नौ किलोग्राम। तो एक पुस्तक का भार क्या आएगा? नौ बटा में बहत्तर। ज्ञात कितनी का करना है? चालीस पुस्तकों का। तो नौ बटा बहत्तर गुणा चालीस। अब देखो चार से काटेंगे तो दस, चार एकम चार, चार आठ है बत्तीस, नौ दूनी अठारह और दो पाँच है दस। चालीस पुस्तकों का भार कितना होगा? पाँच किलोग्राम होगा। पहले एक का निकालो, फिर जितने का पूछा उसे गुना कर दो। अब देखो नौवा क्वेश्चन क्या दे रखा है कि एक जो ट्रक है वो क्या है कि पांच सौ चौरानवे किलोमीटर चलने पर इतना लीटर डीजल उसका लगता है। तो इतने किलोमीटर मतलब किलोमीटर वाला है तो इस किलोमीटर वाले से क्या करेंगे? भाग देंगे कि पांच सौ चौरानवे किलोमीटर चलता है तो इसका डीजल लगता है इतना। एक किलोमीटर चलेगा तो उसका डीजल कितना लगेगा? एक सौ आठ बटा में पांच सौ चौरानवे। फिर अपने को निकालना है सोलह सौ पचास किलोमीटर का, तो एक सौ आठ पाँच सौ चौरानवे गुना में सोलह सौ पचास। ठीक है, यहाँ तक हो गया। अब इसको हल करना है। अब इसको चाहे दो से भाग देते हैं तो दो पाँच या दस, दो चौके आठ, इसको दोगे तो दो दूनी चार, दो निम अठारह, दो सात है चौदह। अब ये तीन से जाएगा, तीन निम है सताइस, दो सताइस, तीन निम है सताइस, और ये तीन से तीन एकम तीन, तीन एकम तीन और बचे दो चौबीस, तीन आठ है चौबीस। ये दोनों ग्यारह से कटेंगे, ग्यारह नहीं मैं निन्यानवे, और ये होगा ग्यारह एकम ग्यारह ग्यारह पाँच है पचपन ज़ीरो, नौ दूनी अठारह। तो पंद्रह दूनी तीन सौ तीन सौ जो लीटर जो डीजल है वो इसका लगेगा इतने किलोमीटर चलने में। इस प्रकार आप इसको काट के हल करोगे। इसके बाद देखो दसवां क्वेश्चन कि राजू ने डेढ़ सौ रुपए में दस पेन खरीदे। दस पेन राजू ने जो खरीदे, वो खरीदे डेढ़ सौ रुपए में। दस पेन उसने खरीदे हैं डेढ़ सौ रुपए में। तो एक पेन उसने कितने में खरीदा फिर? डेढ़ सौ बटा में दस, ज़ीरो से ज़ीरो कट गई पंद्रह रुपए में। एक पेन उसने खरीदा पंद्रह रुपए में। फिर बात करते हैं मनीष की। मनीष ने सात पेन खरीदे हैं चौरासी रुपए में। तो एक पेन मनीष ने कितने में खरीदा? चौरासी बटा में सात। सात एकम सात, एक बचा चौदह, सात दूनी चौदह रुपए में। मनीष ने खरीदा बारह रुपए में, सात दूनी चौदह, सॉरी बारह रुपए में। राजू ने खरीदा पंद्रह रुपए में। तो सस्ता फिर खरीदने किसने खरीदा? मनीष ने क्या किया? राजू से सस्ता पेन खरीदा। बस आपको एक का निकालना है और एक का कैसे निकालते हो? भाग देकर। इसके बाद देखो ग्यारहवा क्वेश्चन, अनीश। अनीश ने क्या किया है? छह ओवर में उसने रन बनाए हैं बयालीस। तो एक ओवर में उसने रन बनाए कैसे निकालेंगे? बयालीस बटा में छह, सात रन। एक ओवर में उसने कितने रन की औसत पड़ी उसकी? सात की। उसके बाद बात करते हैं अनूप की। अनूप ने क्या किया? सात ओवर में रन बनाए हैं तिरसठ। सात ओवर में उसने रन बनाए कितने? तिरसठ। तो एक ओवर की बात करें तो तिरसठ बटा में सात, नौ रन। उसने एक ओवर में कितने रन बनाए? नौ रन। अनीश ने एक ओवर में कितने रन बनाए? सात रन। फिर ज़्यादा किसने बनाई? अनूप ने। तो इसका उत्तर क्या आ जाएगा? अनूप। कि आपको पहले एक का निकालना है और फिर जितने का पूछा है आप उससे गुणा करके वो निकालो। लेकिन इसमें इन दोनों में तो तुलना ही थी पेन की। आपको तो बस एक पेन का मूल्य इसका निकालना था, एक पेन का इसका तुलना करनी थी किसका कम है, किसने सस्ता खरीदा। और इसमें रन निकालने थे एक ओवर में और तुलना करनी थी। मतलब एक का निकालने के लिए भाग करते हैं और ज़्यादा का निकालना हो तो फिर उससे गुणा करते हैं। तो आपकी ये जो बारह पॉइंट तीन जो प्रश्नावली है ये पूरी हुई। धन्यवाद।